हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय गणित की सारांशित मूल्यांकन पहला के WORKSHEET. बच्चों, कक्षा चार की मैं यहाँ बात कर रही हूँ। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों, पहला प्रश्न है, सही विकल्प का चुनाव कीजिए। तीन जुलाई उन्नीस सौ चौहत्तर को संक्षिप्त रूप में इस प्रकार लिखा जाएगा। तो बच्चों देखिए, तीन जुलाई हमारा कौन सा महीना है? सातवां, और साल कौन सा है? उन्नीस सौ चौहत्तर। तो बच्चों, इसको हम लिखेंगे इस तरह से। तो उत्तर पहला हमारा बिल्कुल सही है। यदि पंकज अनुज से लंबा है और अनुज सौम्य से लंबा है तो उनमें से सबसे लंबा कौन है? तो बच्चों, उनमें सबसे लंबा है पंकज। तो उत्तर पहला हमारा सही है। निम्नलिखित में से कौन सी दूरी आधे किलोमीटर से अधिक नहीं है? तो देखिए बच्चों, एक किलोमीटर में हमारे हज़ार मीटर होते हैं। आधा किलोमीटर हमारा कितना होगा? 500 मीटर होगा। ठीक है बच्चों, तो कौन सा दूरी आधे किलोमीटर से अधिक नहीं है? तो बच्चों, सतहत्तर मीटर आधे किलोमीटर से ज़्यादा अधिक नहीं है। सौ रुपये बनाने के लिए बीस रुपये के कितने नोटों की ज़रूरत है बच्चों? तो बीस रुपये के हम पाँच नोट लेंगे तो कितने हो जाएंगे? सौ। तो उत्तर तीसरा हमारा सही है। भवन की ऊंचाई मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी इकाई उपयुक्त होगी? तो बच्चों, भवन की इकाई इकाई को हम जो ऊंचाई है उसे मीटर इकाई में नापेंगे। सही या गलत बताइए। पुराने पुलों में मेहराब देखे जा सकते थे। तो बच्चों, ये हमारा बिल्कुल सही है। दस रुपये के दस नोटों की कुल संख्या सौ रुपये होती है। तो बच्चों, दस को दस से गुणा करेंगे तो ये सौ आएगा, ये भी हमारा बिल्कुल सही है। सात को सात से भाग देंगे तो जीरो आएगा। बच्चों, ये हमारा गलत है। किसी भी द्रव्य की धारिता या आयतन मीटर में मापी जाती है। तो बच्चों, ये भी गलत है। चार सौ मीटर प्लस सात सौ मिलीलीटर, चार सौ मिलीलीटर प्लस सात सौ मिलीलीटर बराबर एक लीटर। तो बच्चों, एक लीटर में हमारा एक हज़ार मिलीलीटर होता है। ठीक है बच्चों, और यहाँ चार सौ मिलीलीटर प्लस सात सौ मिलीलीटर ये हमारा ग्यारह सौ मिलीलीटर होता है। तो ये हमारा उत्तर गलत होगा। अगला है बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अनुमान लगाइए कि आप एक बार में अधिकतम कितने लीटर पानी की बाल्टी एक बार में उठा सकते हैं। तो बच्चों, एक बार में आप 10 से 15 लीटर पानी की बाल्टी को एक बार में आप उठा सकते हैं। यदि एक मधुमक्खी एक मिलीलीटर शहद पीती है तो एक हज़ार मधुमक्खियाँ कितना शहद पिएंगी? तो बच्चों देखिए, एक मिलीलीटर अगर एक मधुमक्खी पीती है, ठीक है, तो हज़ार कितनी पिएंगी बच्चों? तो हज़ार पिएंगी, हज़ार मिली लीटर और एक हज़ार मिलीलीटर को हम क्या बोल सकते हैं? एक लीटर भी हम इसे बोल सकते हैं। अगला है बच्चों, यदि आप एक लाख ईंटों में से एक ईंट को निकालें तो कितनी ईंटें बचेंगी? तो बच्चों, एक लाख में से एक ईंट निकालेंगे तो बचेगी निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे ईंटें बचेंगी। ठीक है बच्चों, यदि मीना की ऊंचाई 130 सेंटीमीटर और आश्रित की ऊंचाई मीना से 10 सेंटीमीटर अधिक है तो आश्रित की ऊंचाई क्या होगी? तो बच्चों, आश्रित की ऊंचाई होगी 130 में हम 10 जोड़ेंगे तो ठीक है बच्चों, ये कितनी हो जाएगी? 140 सेंटीमीटर। तो एक तेल के टैंक में तेल मापने के लिए उपयुक्त इकाई कौन सी है? तो बच्चों, तेल में हम, तेल के जो टैंकर है उसमें तेल हम किस इकाई में मापेंगे? तो बच्चों, हम मापेंगे लीटर में। अगला है बच्चों, चित्र आधारित प्रश्न। निम्नलिखित चित्र को ध्यान से देखिए और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कितने लीटर डीजल भरा गया है? तो बच्चों, यहाँ सौ लीटर डीजल भरा गया है तो यहाँ लिखेंगे सौ लीटर। ग्राहक को कितना पैसा देना है? तो बच्चों, ग्राहक को देना है तीन हज़ार पाँच सौ। तो बच्चों, यहाँ हम लिखेंगे तीन हज़ार पाँच सौ रुपये ग्राहक को देने हैं। वर्णनात्मक प्रश्न, प्रकाश अपनी दादी के घर जा रहा है जो उसके घर से डेढ़ सौ किलोमीटर दूर है। वह बस से यात्रा कर रहा है। अनुमान लगाइए कि आधी यात्रा करने के बाद बस कहाँ पहुँचेगी। तो देखिए बच्चों, आधी यात्रा करने के बाद बस कहाँ पहुँचेगी? घर से खेत पच्चीस, खेत से चर्च पैंतीस, पैंतीस की चर्च से बाजार पंद्रह। तो बच्चों, पच्चीस प्लस पैंतीस प्लस पंद्रह तो कितना आएगा? पिचहत्तर किलोमीटर। और बच्चों, बाजार से दादी का घर कितना है? पिचहत्तर। तो आधी दूरी पे वो कहाँ पहुँचा? बाजार वो पहुँचा है। अगला है बच्चों, अमन की बोतल में एक लीटर पानी है। एक लीटर यानी कि हम इसे एक हज़ार मिलीलीटर भी लिख सकते हैं। ठीक है, एक हज़ार मिली लीटर। उसने उसमें से एक गिला, एक गिलास में ढाई सौ मिलीलीटर पानी लिया और उसे एक पौधे में डाल दिया। फिर उसने एक जग में 500 मिलीलीटर पानी लिया और एक चिड़िया के पानी के बर्तन में डाल दिया। बोतल में कितना पानी बचा बच्चों? तो देखिए, एक हज़ार में से हम ढाई सौ और पाँच सौ एम एल यानी कि साढ़े सात सौ मिलीलीटर निकालेंगे तो कितना बचा? ये बचा ढाई सौ मिलीलीटर। ठीक है बच्चों, इतना पानी उसकी बोतल में बचा है। तो बच्चों, इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों, अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। अब बच्चों, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।